Hello dear friends, dear students, hello hello, how are you? Hope so all of you are very good. Now सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं। आपको सबसे ज़्यादा बोले जाने वाला वर्ड्स है कि पढ़ाई करते रहो, do the self study, study करो, स्टडी करो, स्टडी करो। पेरेंट्स वही बोलेंगे, टीचर्स वही बोलेंगे, मेंटोर वही बोलेंगे, आपके एल्डर ब्रदर सिस्टर्स जो भी आपके आपको गाइड करते हर एक बोलेंगे कि स्टडी करो। सवाल ये है, स्टडी करो ये ठीक है, लेकिन स्टडी किस तरह से करो, स्टडी में क्या करना चाहिए? अगर किस तरह से हम स्टडी करेंगे तो स्कोर आ जाएगा। खाली स्टडी को बैठो, बैठते रहो, करते रहो, इससे रिजल्ट नहीं आता है, इससे स्कोर नहीं बढ़ता। और सबसे इम्पॉर्टेंट है, इससे knowledge भी नहीं बढ़ता। And most important is knowledge. With अगर knowledge है तो कॉन्फिडेंस आएगा, कॉन्फिडेंस आएगा तो एटीट्यूड बन जाएगा, and attitude is everything. For that let's we starting the ninth standard self study planner. Ninth standard के लिए हमको कितना स्टडी करना चाहिए और कितना स्टडी करने के बाद कितना रिजल्ट आ सकता है। हमारा पोटेंशियल प्रॉपरली अगर यूटिलाइज करना है तो दिन भर स्टडी करने की ज़रूरत नहीं है, हर दिन स्टडी करने की ज़रूरत नहीं है। Study is the part of life, study is not a life. तो कितना स्टडी करेंगे? इतना सा स्टडी करेंगे, कितना? इतना, बट रिजल्ट इतना लाएंगे और आएगा रिजल्ट। प्रॉपरली करना है। सबसे important, before starting the video, okay, मैं आपको पहले ही क्लियर कर देता हूँ कि आपको ये पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आपको डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उसको डाउनलोड करना है। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ डालने वाला हूँ सेल्फ Study Planner का, मतलब सब्जेक्ट वाइज सब्जेक्ट, उसका स्टडी कितना करना है और उसको टाइम कितना लगेगा, ये सब कुछ डिटेल में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फिर से डालने वाला हूँ पीडीएफ, तो वो डाउनलोड करेंगे। तो पेन पे लेके बैठ के आपको नोट डाउन करने की ज़रूरत नहीं, पॉसिबल है। और मुझे लगता है instead of possible I use the word mandatory, compulsory. ये वीडियो पेरेंट्स के साथ देखो, पेरेंट्स को भी पता होना चाहिए कि सेल्फ स्टडी कितना करना है और क्या करना है। स्टूडेंट सेल्फ स्टडी दिन भर नहीं करने की ज़रूरत नहीं है, छुट्टी है तो दिन भर स्टडी करो, ज़रूरत नहीं है, बस इतना ही स्टडी करो। मतलब कितना, आउट ऑफ 24 आवर्स 3 घंटे स्टडी करना है हमको, 3 hours, 3 hours are very sufficient, okay. तो बस उतना स्टडी डेली करेंगे तो रिजल्ट 101% आएगा, I am assured. अब कमेंट में आपको क्या करना है कि आप सेल्फ स्टडी का टाइम टेबल बनाएंगे, एक दूसरी चीज़, is it useful for you और नॉट, ये आपके लिए बहुत बढ़िया है या नहीं है। और ये जितने भी स्टूडेंट हैं नाइन्थ स्टैंडर्ड में that belong from the Maharashtra और नॉट, आपके जितने फ्रेंड्स हैं, जितने, अ, पेरेंट्स को बोल रहा हूँ, आपके जो कलीग्स हैं, जो कहीं और प-, पढ़ाई कर रहे हैं, कहीं पे ये कर रहे हैं, स्टडी तो सब के लिए सेम है। तो प्लीज़ इस चैनल पे स-, बच्चों के लिए जो जो अच्छी चीज़ें हैं, जो जो अच्छा है, ये अब हम लेके आने वाले हैं। So you have to subscribe this channel और आप लाइक करते रहो क्योंकि ये वीडियोज़ आपके लिए है। Okay, that is motivation for us. Okay, और शेयर करते रहो। जो स्टूडेंट नाइन्थ में that belong from the rural area, urban area, दूसरे सिटी में, उनको शेयर करो क्योंकि आपका एक वीडियो उनके लाइफ में आगे लेके जाने के लिए, उनका एजुकेशनल करियर बना के लिए के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। Okay, let we start now. Thank you. चलो फर्स्ट वन, हमारा फर्स्ट है लैंग्वेज। क्या है? लैंग्वेज। लैंग्वेज का हमको स्टडी करना है। Okay, to study the language, language का स्टडी करने के लिए आपको रीड करना है, लर्न करना है, रीड एंड लर्न। उसके बाद क्या करना है आपको? प्रैक्टिस ऑफ ग्रामर। ग्रामर की क्या करनी है? प्रैक्टिस करनी है। Practice of grammar is most important and then we have to do the writing skill. Read करना है। रीडिंग का टेक्निक होता है। रीडिंग से क्या होता है, आपकी एक तो थॉट प्रोसेस डेवलप होती है, क्लैरिटी ऑफ थॉट आ जाती है रीडिंग से। रीडिंग के दो टाइप्स होते हैं, इधर आप मन ही मन में रीडिंग करेंगे, साइलेंट रीडिंग बोलेंगे उसको, और सेकंड वन होता है loudly reading, and both are very useful. Okay, loudly reading, loudly reading आपका थॉट प्रोसेस भी एक्सप्रेस करता है, आपकी पर्सनैलिटी एक्सप्रेस करता है, आपकी बॉडी लैंग्वेज भी डेवलप करता है। सो हो सके तो दोनों करते रहो, हो सके तो नहीं, अगेन मैंडेटरी है। साइलेंट रीडिंग करो to develop the concentration and to develop the focus and to learn the things. Okay, to express the thoughts, to develop the thought process and to develop the body language. Okay, to develop the communication skill, loudly reading most important है। तो रीडिंग करो, लर्न करो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, हार्ड वर्ड्स जो भी है, ग्रामर की प्रैक्टिस करते रहेंगे और राइटिंग स्किल की प्रैक्टिस करेंगे राइटिंग में, and we have to take the 45 minutes. Okay, दो लैंग्वेजेस आप दिन में कर सकते हैं, इधर 20 टू 25 मिनट्स एक लैंग्वेज को दूसरे लैंग्वेज को, तीनों लैंग्वेज एक ही दिन में करने की ज़रूरत नहीं है। Okay, English first language, second language ऐसा ले लो, या first language, second language, third language, इनमें से इधर you have to take the any two language in a day. Okay, इस तरह से लैंग्वेज का स्टडी करेंगे। Then we are going toward the mathematics. Ninth में mathematics is divided into two parts. Mathematics part 1 that is called the algebra. Algebra यानी कि क्या? मैथमेटिक्स पार्ट 1।
Okay, how to study the mathematics. Mathematics का क्या करेंगे, solve 5 to 6 questions. Okay, 5 to 6 question solve करने, एक ही दिन में पूरा चैप्टर नहीं करना है, कभी भी नहीं। How many we have to solve? 5 to 6 question, that is sufficient, and it need the 20 to 30 minutes. Some student will be take the 30 minutes, some student will be finish in 20 minutes. Okay, if you are able to solve the more than 5 to 7 questions, that is good. And if you are not able to solve the 5 questions, sometimes you may solve the 3 questions, 4 questions, that is also good, no problem at all. ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर दिन 7 क्वेश्चंस आपके सॉल्व करना है। ज़रूरी क्या है, हर दिन आपको math सॉल्व करना है। Okay, and you have to make the diary, diary बनाओ। Math के जितने भी चैप्टर के इंपॉर्टेंट फार्मूले, चैप्टर के इंपॉर्टेंट फार्मूले, we have to write that. Okay, algebra के रहने दो, ज्योमेट्री के रहने दो, साइंस पार्ट 1 रहने दो, साइंस पार्ट 2, इसके इंपॉर्टेंट फार्मूले, ट्री डायग्राम है, फ्लो चार्ट्स है, इसके लिए डायरी बनाओ और उसको हमेशा रीड करते रहो। That is not only for the 9th, hello, that is not only for the 9th, that is for the 10th also, 11th also, 12th also. और जब यूपीएससी एमपीएससी करेंगे आप, आप 100% करने वाले हैं, तब भी आपको ये बहुत यूजफुल होता है। Okay, so that's why keywords are very very important and make the diary for them. Okay, now we are going toward the next one. Maths का सेकंड पार्ट है। सेकंड पार्ट मतलब क्या है? ज्योमेट्री। ये ज्योमेट्री इस साल आपको इंट्रोड्यूस हुआ है। Keep in mind and listen carefully. Geometry के लिए मैं सेपरेटली वीडियो बनाने वाला हूँ, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि ये चैनल सब्सक्राइब करो और दोस्तों के साथ शेयर करो, उनको भी बोलो सब्सक्राइब करो, इसके लिए पैसे नहीं लगते। ओके, उनको भी बोलो, बिकॉज ज्योमेट्री का स्टडी किस तरह से करना, how to study the geometry, इस पर सेपरेट वीडियो रहेगा अपना, विद इन 8 डेज ये भी अपलोड होने वाला है। Okay, how to study the geometry मतलब from the theorem how to draw, how to draw the figure, correct figure, how to write the given to prove and how to write the proof, that is the most important. सब बच्चों को अगर 90% बच्चों को टफ किया जाता है तो थ्योरम जाते हैं, और मुझे लगता है कि थ्योरम बहुत ईजी है, इट हैज़ द टेक्निक। वो टेक्निक भी हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर पे, वो लेक्चर रहेगा only how to study the geometry. Okay, now geometry का स्टडी किस तक करना है, कितना करना है, ये देखेंगे। Solve 5 to 6 questions. Okay, और अगर थ्योरम है, if you study the theorem, theorem का स्टडी करेंगे तो 3 we have to study the theorem, उसका किस तरह से स्टडी करना है वो भी डिस्कस करेंगे। 3 to 4 questions which are based upon that theorem, मतलब थ्योरम और उसका इंप्लीमेंटेशन।
अप्लाइड मैथमेटिक्स है। ज्योमेट्री क्या है? अप्लाइड मैथमेटिक्स, इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। तो we have to solve five to six questions if there is no theorem. If there is theorem, अगर वहाँ पे थ्योरम है तो आपको क्या करना है? थ्योरम स्टडी करना है, प्रूव करना है उसको, and three to four questions based upon that theorem, तो उसका इंप्लीमेंटेशन हो जाता है। Okay, knowledge is not enough, implementation must है। Okay, it needs again twenty to thirty minutes. Again math part one रहने दो, दैट इज अलजेब्रा, ज्योमेट्री, इनके लिए सेम टाइमिंग लगता है। ओके, स्टडी कम ज़्यादा हो सकता है। Then we are going toward the next one, that is the science. Okay, science again divided into two parts, part one, part two, but हम यहाँ पे साइंस स्टडी बोलेंगे। ओके, इधर we have to do the part one या पार्ट टू, नो प्रॉब्लम, आपके हिसाब से करेंगे, बट साइंस का, साइंस का again at the time of reading आपके पास क्या होना चाहिए? हाईलाइटर होना चाहिए, अंडरलाइन के लिए एक तो कलर पेन होना चाहिए या पेंसिल होनी चाहिए, and then we have to use the stick notes. Science का बुक रीड करने का तरीका अलग होता है, उस पर भी सेपरेट वीडियो बनाएंगे। Okay, so four to five times read करना है आपको with proper concentration, proper focus. Okay, without any distractions आपको रीड करना है four to five times. At that time you have to underline the important words, highlight the important words या keywords, important sentence, important topic, points, important topic, important para, इसको हाईलाइट करते रहेंगे या स्टिक नोट्स पे इंपॉर्टेंट नोट्स डाउन करेंगे। We have to learn that how many times, how many times? Four to five times. आपको कितने टाइम्स लर्न करना है उसको? फोर टू फाइव टाइम्स। रीड करना है फोर टू फाइव टाइम्स, ना कि एक बार। फोर टू फाइव टाइम्स रीड करना है, फोर टू फाइव टाइम्स लर्न करना है, and we have to write it one to two times. आपने रीड किया, उसको लर्न किया, can you represent your knowledge in the form of writing? For that we have to practice it one to two times, because ultimately हमें एग्जाम में क्या करना है? नॉलेज एक्सप्रेस करना है in the form of hello writing. किसके फॉर्म में? राइटिंग के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है। That's why we have to write it one to two times. तो इसलिए बाय हार्ट मत करो, मगअप मत करो। ओके, प्रैक्टिस करो प्रॉपरली। क्या प्रॉपरली प्रैक्टिस करना है? There is one and only one method to study the science, that is R L W method. Read, learn and write, ये होना है। रीड करेंगे, लर्न करेंगे और लिख के देखेंगे, जितना लर्न किया उतना रिप्रेजेंट कर सकते हैं या नहीं। Again it need the एक्चुअली ये मिस्टेक्स होगा, इट नीड द, ये need, need the, listen listen, मैं इसको चेंज करता हूँ। It need the not 20 to 30 minutes, ये है 45 मिनट्स। कितना टाइम लेना है आपको? 45 मिनट्स। 45 मिनट्स स्टडी करेंगे। We have to correct it please, okay, make, make the correction. How many times? 45 minutes करना है आपको। साइंस कितना करेंगे आप? 45 मिनट्स करेंगे। How many? 45 मिनट्स। आप देखो मिस्टेक्स होते हैं, कुछ करेंगे तो मिस्टेक करेंगे ना, कुछ नहीं करेंगे तो क्या है, that is the part. Okay, so 45 minutes करेंगे साइंस। कितना मिनट्स? 45 मिनट्स। ये पीडीएफ जो डिस्क्रिप्शन में आएगा उसमें करेक्शन रहेगा 45 minutes. Okay, next one we are going toward the next one, next SST. SST का क्या करना है आपको? एसएसटी को करेंगे read and learn, read and learn. SST का स्टडी आपको करते time again reading most important है, खाली लिखते मत बैठो। नाउ डेज पेरेंट के कंप्लेन बहुत आ रहे हैं, हमेशा आप कुछ ना कुछ कॉपी पेस्ट करते रहते, कॉपी पेस्ट करते रहते। रीडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके थॉट प्रोसेस, आपके थॉट्स एक्सप्रेस करना, आपको क्या बोलना है क्या नहीं है, बॉडी लैंग्वेज डेवलप करने के लिए रीडिंग बहुत इंपॉर्टेंट। अगर मैं आप, आपसे बात कर रहा हूँ, okay, at that time I am developing my body language, तो ये इंपॉर्टेंट है, this is very important. Express करना चाहिए ना हमारा knowledge, so that's why reading is very important. उसके बाद लर्न करो, knowledge गेन करने के लिए लर्निंग भी इंपॉर्टेंट है। लर्न करेंगे and we have to do the 30 minutes. This is all about the 9th। मैंने बोला था आपको कि चैनल सब्सक्राइब करो, शेयर करो, लाइक करो और कितना यूजफुल है ये सेल्फ स्टडी उसके लिए कमेंट भी करो please. Wishing best luck for your bright future, all the best. Thank you, thank you.